Hello friends, welcome to the Devgun classes, the educational and professional classes related to all exam and for the school students too. आज मैं आप लोगों के लिए cube root की ऐसी ट्रिक लेके आई हूँ जिसको जानने के बाद आप किसी भी नंबर का cube root जो है विद इन सेकेंड्स निकाल पाएंगे और ये सभी एग्ज़ाम के लिए बेनिफिशियल है। कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम हो वहाँ पे आपका ये शॉर्ट ट्रिक जो है बहुत ज़्यादा ही काम आने वाला है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम अपनी इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे रखना है कि आपको वन से लेके ट्वेंटी तक के क्यूब्स याद रखने पड़ेंगे। ठीक है, किसी भी कंपटीशन की तैयारी आप कर रहे हैं तो वन से थर्टी के स्क्वायर और वन से लेके ट्वेंटी तक के क्यूब आपको याद करने पड़ेंगे, ताकि इन नंबर्स नंबर्स का जो है क्यूब और स्क्वायर आपको निकालने की ज़रूरत ना पड़े। आप नंबर देखते ही इनके स्क्वायर और इनके क्यूब आप फटाफट से लिख दें। उसके अलावा जितने भी बड़े नंबर्स हैं जिनका आप cube root निकालेंगे अब उन सब के लिए आपको यहाँ तक लर्न होना चाहिए, तभी आप सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए वन का क्यूब वन होता है और उसके जो यूनिट डिजिट है उस पर वन आता है। टू का क्यूब एट होता है, इसके यूनिट डिजिट पे एट आता है। थ्री तो इसका यूनिट डिजिट जो है ये है सेवन। फोर का होता है सिक्सटी फोर, इसके यूनिट डिजिट पे फोर आता है। फाइव का होता है वन ट्वेंटी फाइव, इसके यूनिट डिजिट पे फाइव है। सिक्स का होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन, इसका यूनिट डिजिट सिक्स है। सेवन का होता है थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, इसका यूनिट डिजिट थ्री है। एट का होता है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, इसका यूनिट डिजिट टू है। नाइन का होता है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, इसका यूनिट डिजिट नाइन है। और टेन का होता है वन थाउजेंड, इसका यूनिट डिजिट ज़ीरो है। ये यूनिट डिजिट आपके जो हैं हम यूज़ करने वाले हैं अपने शॉर्ट ट्रिक्स में। ठीक है, तो आप याद रखिएगा क्यूब और इनके यूनिट डिजिट पे क्या आता है वो वो भी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे क्वेश्चन अपना। तो देखिए यहाँ पे हम cube root फाइंड कर रहे हैं। क्यूब का मीन्स होता है थ्री, इसीलिए हम जो हैं लेफ्ट हैंड साइड से क्यू क्यूब यानी कि थ्री के पेयर्स बनाना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया वन सिक्सटी सेवन और इधर हमारा टू बच गया, हमने ट्वेल्व लिख दिया। उसके बाद आप देखेंगे कि सेवन है यहाँ पे, सेवन किस नंबर के क्यूब का यूनिट डिजिट है। यहाँ पे देखेंगे थ्री का जब हम क्यूब करते हैं तो उसका यूनिट डिजिट सेवन आता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सीधा यहाँ पे थ्री लिख देना है। ठीक है, इसको अब भूल जाइए।
अब ट्वेल्व बचा हमारे पास। अब देखेंगे कि ट्वेल्व किन दो नंबर्स के क्यूब के बीच में आता है, तो यहाँ पे देखेंगे टू का क्यूब होता है एट और थ्री का होता है ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब है कि ट्वेल्व जो है टू और थ्री के बीच में आ रहा है, तो हमें लेना है छोटा। आ तो रहा है टू और थ्री के बीच में, लेकिन हम लेते हमेशा छोटा है, तो इसीलिए यहाँ से हमने टू ले लिया और इसका थ्री, तो हमारा आंसर हो गया ट्वेंटी थ्री। इसका क्यूब रूट आपका ट्वेंटी थ्री हो गया। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए फिर से हमने पेयर बना लिया, इसका थ्री और फिर ये फिफ्टी नाइन बच गया, इसको यहाँ लिख लिया। नाइन कौन से नंबर के क्यूब का रूट, क्यूब का यूनिट डिजिट है, नाइन का है, तो हमने यहाँ पे नाइन लिख लिया। अब इसको भूल जाएंगे हम। अब फिफ्टी नाइन किन दो नंबर्स के क्यूब के बीच में आता है, तो यहाँ पे देखेंगे कि थ्री और फोर के बीच में आता है, आता है। ठीक है, और छोटा कौन सा है, थ्री है, तो हम थ्री ले लेंगे। ये हमारा आंसर हो गया। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा ये जो मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता रही हूँ। आप जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे आपको और अच्छे से समझ में आते रहेंगे। ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अब मैं थोड़ा सा बड़ा नंबर लेके आई हूँ आपके लिए। इसमें भी हम वही करेंगे, लास्ट से तीन का पेयर बनाएंगे, बना लिया हमने, और जो बच गए चार नंबर उसको हमने एक तरफ लिख लिया। अब एट कौन से नंबर के क्यूब का यूनिट डिजिट है, तो अब आपको याद हो गया होगा एट जो है वो टू का है। टू की जब हम क्यूब करते हैं तो उसी का यूनिट डिजिट आपका एट आता है। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। ठीक है, तो हमने यहाँ पे टू लिख लिया। अब इसको भूल जाएंगे हम। अब इसको देखेंगे ये किस नंबर के बीच में आता है, तो आपका आता है फोर्टीन के क्यूब के बीच में और फिफ्टीन के क्यूब के क्यूब के बीच में। हमारा छोटा कौन सा है, फोर्टीन, तो हमने फोर्टीन लिख लिया। तो ये हमारा इस नंबर का क्यूब रूट हो गया। देखो इतने बड़े नंबर का क्यूब रूट हमने कितनी आसानी से निकाल लिया। चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ वो क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में आते हैं। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। बैंकिंग वगैरह में भी आपको इस तरीके के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन देखे देखने को मिलेंगे सिंप्लीफिकेशन के। ठीक है, देखो अब क्या करेंगे, इसका थ्री का पेयर, इसका टू बच गया। फोर जो है किस नंबर के क्यूब का यूनिट डिजिट है, तो वो फोर का है, तो यहाँ पे फोर आ गया। थर्टीन किसके बीच में आ रहा है, टू का क्यूब करेंगे तो एट होता है, थ्री का क्यूब करेंगे तो ट्वेंटी सेवन होता है। एट और ट्वेंटी सेवन के बीच में आ रहा है, इसका मतलब टू और थ्री हो गया। हम लेंगे कौन सा, छोटा, तो ट्वेंटी फोर। तो वो कितने आसानी से हो गया। अब क्या करेंगे, अब हम आगे इसको सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर हो गया। ये इधर जाके, ये नंबर इधर आके डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि जो मल्टीप्लाई में होता है वो डिवाइड में हो जाता है। डिवाइड करेंगे तो इसका हमारे पास आएगा थर्टी सिक्स, आप डिवाइड करके देख लेंगे, ठीक है। अब जो है ये, ये जो स्क्वायर रूट है उधर जाके स्क्वायर बन जाएगा, क्योंकि जो रूट होता है इक्वल के दूसरी साइड जाके स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाता है। अब थर्टी सिक्स का हम स्क्वायर करेंगे, ठीक है। अब देखिए इसका भी शॉर्ट ट्रिक है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, ठीक है। तो इसका जो आपका स्क्वायर निकल के आएगा वो निकल के आएगा नाइन थ्री नाइन सिक्स, ठीक है। ये मैंने शॉर्ट ट्रिक से किया है जो मैं आपको बताऊंगी अपने आने वाली अगली वीडियो में, ठीक है। तब तक आप स्क्वायर रूट की, क्यूब रूट की प्रैक्टिस करिए, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका ये प्रैक्टिस में आ जाएगा और आप नंबर को देखते ही उसका क्यूब रूट बता देंगे। तो ये क्वेश्चन आते हैं, मैंने आपको क्वेश्चन भी बता दिया है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। Thanks for watching. आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं एक और शॉर्ट ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए keep smiling. Thank you so much.